नमस्कार साथियों, जय हिंद। मेरा नाम है प्रितेश जोशी और आप सभी का स्वागत है Rajasthan exam by mission Gyan के इस चैनल पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ ठीक होंगे, बढ़िया आपकी तैयारी चल रही होगी। आज के सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं संगणक भर्ती 2023 की कट ऑफ के बारे में, या अगर मैं इसको कट ऑफ नहीं कहूँ तो एक और अच्छा शब्द होगा पेपर एनालिसिस के बारे में। अ, कल जो संगणक का पेपर हुआ उसके बारे में चर्चा करेंगे कि कितनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है और पेपर का लेवल किस प्रकार था, किस प्रकार के क्वेश्चन आए, इन सभी बिंदुओं के ऊपर चर्चा करेंगे। एक बात यहाँ पर मैं स्पष्ट कर देता हूँ कि जैसे ही कट ऑफ की बात आती है और आप लोग वीडियो देखते हो तो आप लोग में से कुछ लोग जो है वो नाराज़ हो जाते हैं कि अभी तो पेपर हुआ है और उन्होंने कट ऑफ कैसे बता दी, इनका एनालिसिस कैसे हो सकता है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर क्लियर करना चाहता हूँ, कट ऑफ बताने का माध्यम ये होता है, मकसद ये होता है कि आपको एक रेंज बता दी जाए जिससे आप आने वाले एग्जामों की तैयारी कर सको, जिससे एक आइडिया आपको अप्रॉक्सीमेट लग जाए कि हाँ भाई ज़्यादातर लोगों के पूर्णतः इसके आसपास में नंबर आ रहे हैं तो कट ऑफ ये रह सकती है। सटीक कट ऑफ तो कोई भी नहीं बता सकता, हाँ, लेकिन एक अप्रॉक्सीमेट आइडिया हम जरूर यहाँ पर ले सकते हैं जो कि हमारे आने वाले एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा और अभी के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। तो चलिए चर्चा करते हैं संगणक भर्ती 2023 की कट ऑफ और पेपर एनालिसिस के बारे में। अगर मैं पेपर की बात करता हूं कि साहब इस पेपर के अंदर किस प्रकार के क्वेश्चन आए, कहां से कैसे क्वेश्चन आए, तो यहाँ पर देखिए, अगर मैं स्टैट्स की बात करता हूं, स्टैटिस्टिक्स यानी कि सांख्यिकी, और अगर मैं इसके अंदर इकोनॉमिक्स और मिला दूं तो हमें इन दोनों के मिला के कितने प्रश्न देखने को मिलते हैं, तो साहब हमें 50 के आसपास में यहाँ पर प्रश्न देखने को मिलते हैं स्टैटिस्टिक्स और इकोनॉमिक्स के। बड़ा अच्छा पोर्शन था। क्वेश्चंस के बारे में अगर मैं कहूंगा तो ये तो कहना अपने आप में गलत होगा कि सारे ही डायरेक्ट आए, पर हाँ काफी सारे ऐसे क्वेश्चन आए थे जिनको बड़ी आसानी से किया जा सकता था और जो बहुत ज्यादा टफ भी थे उनको अगर अपन एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करेंगे तो इन क्वेश्चंस को जो है वो हल किया जा सकता था, इतनी ज्यादा परेशानी वाली बात नहीं थी। अच्छा, दूसरी बात कि भाई अगर मैं बात करता हूं साहब मैथ्स की और मैं बात करता हूं कंप्यूटर की, तो मैथ्स और कंप्यूटर को जोड़कर हमें यहां पर 16 से 17 के आसपास में प्रश्न देखने को मिलते हैं जो कि आपके मैथ्स और कंप्यूटर के होंगे। मैथ्स और कंप्यूटर के इतने ज्यादा टफ ये भी नहीं थे, पर हाँ क्वेश्चंस कुछ ऐसे थे जिनके ऑप्शंस को देखकर आप जो है वो कंफ्यूज हो सकते थे और कुछ क्वेश्चंस जो थे वो बिल्कुल हवा ही नहीं लगी कि साहब कहां से क्या पेपर आ गया, क्या क्वेश्चन आ गया। इसके अलावा जो और पार्ट बचता है वो है आपका जीके और जीएस वाला। जीके और जीएस वाला, मैं राजस्थान वाले संदर्भ में बात कर रहा हूं तो राजस्थान की जीके जीएस और साथ साथ में करंट अफेयर वाला। इसके अगर कॉन्टेक्स्ट में मैं बात करता हूं तो यहाँ पर हमें 30 प्रश्न जो है यहाँ पर देखने को मिले थे। पर हाँ, एक अच्छी बात ये थी कि जिन लोगों ने स्पेसिफिकली स्टैटिस्टिक्स इकोनॉमिक्स को अच्छे से पढ़ा था और उनकी राजस्थान जीके वाला पार्ट या करंट अफेयर वाला पार्ट ठीक ठाक सा भी था, तो यहाँ पर अच्छे पेपर कर पाएंगे क्योंकि क्वेश्चन हमें यहाँ पे डायरेक्ट देखने को मिले थे। करंट के भी क्वेश्चन ऐसे ही हैं जिनको आप बड़ी आसानी से प्रेडिक्ट, अगर आपने कोई सी भी मैगजीन पढ़ी है तो आप उनको आंसर देने की स्थिति में यहाँ पर जरूर रहोगे। तो ये एक अप्रोक्सीमेट आइडिया हमें देखने को मिलता है। टोटल अगर मैं बात करूं तो आप सभी को जो पेपर देकर आए हैं उनको ये बात का आइडिया हो गई कि साहब 100 क्वेश्चन थे यहाँ पर, इतने पूर्णांक थे, इस तरीके से पेपर हुआ था।
एलिजिबिलिटी के हिसाब से हम यहाँ पर देखते हैं कि साहब 40% जो है वो तो मिनिमम नंबर लाने होते ही हैं। दो घंटे का पेपर था। पांचवा ऑप्शन भी यहाँ पर पूर्णतः था ही, तो पांचवें ऑप्शन के लिए आपको कुछ जो है टाइम जरूर एक्स्ट्रा मिला था। तो ये तो अपने पेपर की बात हो गई साहब कैसी क्या स्थिति थी। अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि हम यहाँ पर कैसे कैसे चीजों को कर सकते थे एक एक पार्ट से। स्टैट्स और इकोनॉमिक्स मैं आपको बता चुका हूं कि हाँ भाई नॉर्मल थे, इतने ज्यादा टफ नहीं थे। मैथ्स और कंप्यूटर नॉर्मल थे, एवरेज थे। हाँ कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो नहीं पता चलेंगे, पर हाँ फिर भी काम चल जाएगा। जीके, राजस्थान जीके और करंट अफेयर की बात करूंगा तो मैं कहूंगा कि हाँ डायरेक्ट क्वेश्चन थे, अपने करे जा सकते थे, परेशान वाले होने वाली यहाँ पर बात नहीं देखने को मिलती। तो ये तो अपना थोड़ा सा पेपर एनालिसिस के बारे में आइडिया हमें लग जाता है। अब यक्ष प्रश्न कि सर कट ऑफ बता दो आप तो कि भाई इतने नंबर हमारे बन रहे हैं, होएगा या नहीं होएगा। तो देखो इसको दो बातें करते हैं। पहली बात, आपके जितने भी नंबर बन रहे हैं, जितने भी आपके यहाँ पर नंबर बन रहे हैं वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर करो, जिससे एक और अच्छा आइडिया लगा सकेंगे अपन कट ऑफ का। दूसरा, अभी तक का जो पेपर देखा, स्टूडेंट्स से जो बात करी, जो जुड़े हुए स्टूडेंट्स थे उनसे सबसे बात करी, अब एग्जामिनेशन हॉल के जैसे ही बाहर निकलते हैं उस टाइम पे और अब टाइम में थोड़ा सा फर्क पड़ जाता है। वहां से निकलते ही तो एक हवा बन जाता है कि हाँ साहब पेपर बहुत तगड़ा हुआ, हमारे तो इतने नंबर बैठ रहे हैं। घर आते हैं, सारी स्थिति देखते हैं, अरे यार ये तो गलत लगाया है, तो फिर स्थिति के अंदर परिवर्तन आता है। पर फिर भी एक एवरेज अगर मैं बात करूं तो आप यहां पर इस स्थिति के अंदर आ जाओ कि अगर अपने 65 से 68 के आसपास में एक अप्रोक्सीमेट रेंज यहां पर मैंने बताई है, अगर इतना आप स्थिति में हो, पैंसठ से अड़सठ की स्थिति में हो, तो आपको घबराने वाली बिल्कुल बात नहीं है। लेकिन ये कह रहा हूं कि पैंसठ से कम वाले भी मत घबराओ भाई, हो सकता है हमें देखने को मिलेगा कि उपस्थिति, जैसे अगर उदयपुर वाले क्षेत्र की उपस्थिति की बात करूं तो वहां पर सिर्फ छियालीस प्रतिशत लोगों ने ये एग्जाम दिया, तो ये भी काफी सारे फैक्टर्स जो है यहाँ पर लगेंगे। लेकिन अपने को ध्यान रखना है ये अप्रोक्सीमेट हमें रेंज देखने को मिलेगी कट ऑफ की, ये इस बात का आपको थोड़ा सा आइडिया रखना है। अच्छा, कैटेगरीज की बात करता हूं तो मैं और थोड़ी सी आप कम कर लो, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की दो नंबर कम कर लो, एससी एसटी की चार पांच नंबर कम कर सकते हो, तो वहां पर एक अप्रोक्सीमेट यहां पर हमें रेंज देखने को मिलेगी। पर हाँ, ये एक ऐसी रेंज है जो अभी तक जितने भी स्टूडेंट से बात करी है, पेपर को सॉल्व करके देखा है, पेपर का लेवल की बात करें तो हमें ये एक रेंज अप्रोक्सीमेटली देखने को मिला। पर इस रेंज से भी ज्यादा जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ना, क्यों इंपॉर्टेंट है उसके बारे में बात करो, वो ऐसा पेपर का लेवल बहुत ज्यादा जरूरी है भैया, पेपर के लेवल को जानना। क्योंकि भाई देखो आरएसएमएसएसबी की परीक्षा है आने वाली, हमें देखने को मिल रहा है कि एक झड़ी लगी हुई है परीक्षाओं की, चाहे आपकी स्टेनोग्राफर की परीक्षा हो या एलडीसी की परीक्षा हो, कोई सा भी एग्जाम हो, एक झड़ी यहां पर लगी हुई है। तो इस बात का आपको पूर्णतः ध्यान रखना है कि एक अप्रोक्सीमेट लेवल जो है आपका आइडिया कैसा था, क्या था। तो मैं यहां पर आपको बिल्कुल क्लियर करना चाहूंगा, ये पेपर बिल्कुल भी ईजी नहीं था। इस पेपर में से अगर मैं कहूं कि 20 से 30 ऐसे क्वेश्चन थे जिनके अंदर बड़ा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, चीजें याद नहीं आ रही होगी, ऑप्शन एलिमिनेट करोगे तब भी नहीं आ पा रहा होगा। तो यहां पर मैं यहाँ कह सकता हूं कि पेपर जो था वो पूर्णतः मॉडरेट कैटेगरी का था।
मॉडरेट कैटेगरी का था, यानी कि हम इस बात के ऊपर पूरी तरीके से श्योर हो सकते हैं कि इजी तो बिल्कुल भी नहीं था। हाँ, मॉडरेट कैटेगरी का पेपर था। अगर दिमाग लगाएंगे, अच्छी तैयारी करिए तो यहाँ पर इतने नंबर आसानी से लाए जा सकेंगे। बाकी तो अब जब आंसर की आएगी तब और अच्छा प्रिडिक्शन करेंगे, और आप जब कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी नंबर कितने आ रहे हैं, अपनी कैटेगरी लिखेंगे, अपना नाम लिखेंगे, आप कहाँ से हैं, ये सारी की सारी बातें लिखेंगे, तो फिर एक और अच्छा आइडिया लगा सकते हैं। बाकी टेलीग्राम चैनल पर अपन पोल करवा देंगे तो आप उसका आइडिया भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो अभी प्राइमरी तौर पर अगर देखा जाए तो ये एक रेंज हमें देखने को मिल रही है। तो आशा करता हूँ आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। मिशन ज्ञान के परिवार के साथ बने रहें और इन क्लासेस को निरंतर शेयर कीजिए। अंत में एक ही बात कि भारत है मेरी जान और मिशन है मेरा ज्ञान। जय हिंद, जय भारत और जय Rajasthan. Thank you, thank you so much.